हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। gta five की एक और ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज का मौसम दोस्तों कुछ ज़्यादा ही साफ है और देख सकते हो यार बादल कितने ज़्यादा मस्त लग रहे हैं, आसमान कितना मस्त लग रहा है और साथ ही साथ देखो भाई समुंदर की लहरें भी एकदम शांत है। और भाई तो ऐसे मौसम में सोचा फ्रैंकलिन भैया ने कि क्यों ना ऑफ रोडिंग कर ली जाए। और भाई कितने दिनों से अपन ने ऑफ रोडिंग नहीं की, आपको याद ही होगा लास्ट टाइम अपन जब आए थे अपने पास एक्स यू वी वगैरह, फोर्ड की एंडेवर वगैरह गाड़ियाँ थी और ये सब कार्स तो अपने पास बिल्कुल नहीं थे और अपन ने इंडिया से इतनी सारी नई नई कार्स इंपोर्ट की है दोस्तों, लेकिन यार हार्डली उनकी अपन ने ऑफ रोडिंग टेस्टिंग करके देखी है। तो आज भाई इतने सारी कार्स की अपन ऑफ रोडिंग करने वाले हैं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी कार्स है और अपने फ्रैंकलिन भैया के साथ और भी कई सारे दोस्त हैं, जैसे अपने माइकल दादा है, ट्रेवर भाई साहब आज नहीं आ पाएंगे, उसके अलावा लमार है, जिमी है और बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पे शुरू करते हैं टोयोटा की innova Crysta से। दिखा देता हूँ मैं आपको सारी कार्स दिखा देता हूँ आज कौन कौन सी कार्स अपन यूज करने वाले हैं और आज इसको चलाने वाले हैं लमार भैया। तो देखते हैं आज इनोवा का परफॉर्मेंस कैसे निकल के आता है। और साथ ही साथ अपनी नई वाली जो इनोवा है दोस्तों, ये वाली ये शॉपिफाई पे अवेलेबल है, तो जिसको चेकआउट करना है, परचेस करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से कर सकता है। और चलो मैं आपको इसका इंटीरियर भी दिखा देता हूं, क्योंकि इनोवा का नब्बे परसेंट लगभग ओरिजिनल इंटीरियर आ चुका है। तो देख लो दोस्तों, ये रहा दोस्तों इसका ओरिजिनल इंटीरियर और बहुत ही ज्यादा जबरदस्त लग रहा है दोस्तों। वैसे नए वाले इंटीरियर और पुराने वाले इंटीरियर में ज्यादा कुछ फर्क नहीं है, लेकिन भाई अब ओरिजिनल ओरिजिनल होता है, बस सनरूफ की कमी है। काश ओरिजिनल में भी टोयोटा इनोवा में सनरूफ होता तो क्या ही बात होती है ना। चलो यार अब इनोवा का इंटीरियर देख लिए अपन ने, अब चलते दोस्तों अगली गाड़ी की तरफ। और अगली गाड़ी है दोस्तों थार ट्वेंटी ट्वेंटी वन दोस्तों। जी हाँ गाइस, आज ये थार की भी ऑफरोडिंग होंगी, सारी गाड़ियों में शामिल रहने वाली है। और दोस्तों वैसे थार भी अब आपको शॉपिफाई पे अवेलेबल देखने को मिल जाएंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलना। जो लोग मुझसे पूछते रहते हैं भाई थार कब आएंगी, लो फाइनली आ गई। और भी बहुत सारे आने वाले हैं, लेकिन मैं भी किसी का नाम रिवील नहीं करूंगा कि कौन कौन सी आने वाली है, ठीक है। तो ये थार है, चलो इसका इंटीरियर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। थार का ओरिजिनल इंटीरियर लॉस सैंटोस में मिलना मुश्किल था, दिखा देता हूँ मैं आपको इंटीरियर किस तरीके से आपका। थोड़ा बहुत जीप का इंटीरियर की फीलिंग आएंगी आपको, लेकिन भाई जब जो मिला उसी में काम चलाना पड़ता है। तो चलो मैं आपको इसका इंटीरियर दिखा देता हूँ। वैसे भाई गाड़ी की आवाज़ तो काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन इंटीरियर देख लो भाई साहब, ये रहा अपना थार का पूरा ब्लैक ब्लैक इंटीरियर। ओरिजिनल नहीं है मैं जानता हूँ, और भाई थोड़े दिनों में ये अपडेट होकर ओरिजिनल हो जाएगा, लेकिन जल्दी तो नहीं होगा, टाइम लगेगा, इसको इंपोर्ट करवाने में टाइम तो जरूर लगेगा। तो थार का इंटीरियर आपने देख लिया है। अब चलते हैं दोस्तों फाइनली नेक्स्ट गाड़ी की तरफ। वैसे थार तो मैं चलाने वाला हूँ, लेकिन जो नेक्स्ट गाड़ी है वो अपना जिमी चलाएगा। तो जो ये जिमी चलाने वाला है आपको पता ही है, टोयोटा के ट्वेंटी ट्वेंटी वन फॉर्च्यूनर। पहले भी ऑफरोडिंग में अपन ने फॉर्च्यूनर का यूज करे है, लेकिन वो पुराना मॉडल था टू थाउजेंड सिक्सटीन का। और आज अपन जो मॉडल देख रहे हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी वन है, इसकी ज्यादा ऑफरोडिंग अपन ने बिल्कुल भी नहीं की है, मतलब भाई इसकी लिमिट्स को अपन ने पुश ही नहीं करे। अब मालूम पड़ेगा आज जाके भाई कि इसकी लिमिट्स कैसी है। और मैं आपको दिखा देता हूँ भाई इसका इंटीरियर, थोड़ा बहुत इसका भी इंटीरियर दिखा देता हूँ, लेकिन ज्यादा नहीं दिखाऊंगा। पिछली बार थोड़ा अच्छे से दिखाना नहीं हुआ था, लेकिन अब देख लो गाइस इसका इंटीरियर बहुत ही ज्यादा जबरदस्त लग रहा है, पूरा ओरिजिनल इंटीरियर है भाई इसका। वैसे इन सब में से दोस्तों आप सबका फेवरेट इंटीरियर कौन सा है, या फिर आपको कौन सी गाड़ी का इंटीरियर सबसे ज्यादा अच्छा लगता है, एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इन गाड़ियों को छोड़ के बता सकते हो। और नेक्स्ट गाड़ी तो आपको पता ही है बोलेरो है, जिसको आज अपना बेनी चलाने वाला है। वैसे तो यूजुअली ट्रेवर भाई साहब चलाते हैं, लेकिन वो किसी मिशन पे गए हैं, जिसकी वजह से अभी ट्रेवर भाई साहब की जगह ये चलाने वाला है बेनी। तो यार वैसे तो बोलेरो का इंटीरियर काफी दिनों से पेंडिंग में है, लेकिन आपको जल्दी बोलेरो के साथ इंटीरियर देखने को मिल जाएगा। अभी इसका पेंडिंग वर्क ही चालू है और जैसे ही लॉस सैंटोस कस्टम में आ जाएगा अब उन इंपोर्ट करवा लेंगे। और फाइनली अपने माइकल दादा की स्कॉर्पियो, लेकिन यहाँ पे आज स्पेशली ऑफरोडिंग के लिए अपने उसको पेंट करा दिया है ब्लैक कलर का, क्योंकि आप में से काफी लोगों की डिमांड थी यार ब्लैक स्कॉर्पियो नहीं दिखाते हो, निस्ता व्हाइट दिखाते हो। तो देखो फाइनली ब्लैक स्कॉर्पियो तो यार कैसी लग रही है एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और वैसे ये दोनों के ये दोनों के ओरिजिनल इंटीरियर आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेंगे गाइस। हाँ, इन दोनों गाड़ियों के इंटीरियर दोस्तों इन प्रोसेस है और आपको जल्दी स्कॉर्पियो और बोलेरो में ओरिजिनल इंटीरियर देखने को मिल जाएगा। तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको ओरिजिनल इंटीरियर पसंद है या फिर जैसे चल रहा है वैसे चलने दे। एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कौन कौन सी कार्स के आप ओरिजिनल इंटीरियर देखना चाहते हो, ठीक है। तो आप मैंने आपको सारी कार्स बता दिया जो जिसके आप ऑफरोडिंग करने वाले हैं। आज तो सिर्फ ये पांच ही गाड़ियों की ऑफरोडिंग आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आता है इस वीडियो पे, लाइक अच्छे आते हैं, तो भाई इसकी पार्ट टू भी बनाएंगे अपन, जिसके अंदर बहुत सारी कार्स की ऑफरोडिंग करेंगे, चाहे वो एस यू वी हो, हैचबैक हो, कोई भी गाड़ी हो, सेडान हो, सबकी यार ऑफरोडिंग अपन जरूर करेंगे, सबकी एक साथ लेके जाएंगे भाई, ठीक है। तो यार अभी ऑफरोडिंग शुरू करते हैं और वीडियो के एंड में मैंने सिनेमैटिक शॉट भी डाला हूँ ऑफरोडिंग का, तो वो देखना बिल्कुल मत भूलना। अभी अपने ऑफरोडिंग शुरू हो चुकी है दोस्तों। अभी मैं आपको नॉर्मल कैमरा एंगल दिखा रहा हूँ, क्योंकि सिनेमैटिक जो कैमरा एंगल है दोस्तों वो वीडियो के एंड में है। पूरी ऑफरोडिंग खत्म होने के बाद आपको सिनेमैटिक शॉट दिखेंगे, फिर उससे आप जज कर सकते हो कि भाई कौन सी गाड़ी ने किस तरीके से परफॉर्म किया। लेकिन अभी तो यार फिलहाल ऑफरोडिंग शुरू हो चुकी है और जैसा कि आप देख सकते हो भाई मौसम सबसे बड़ी बात, आज बादल कुछ ज्यादा ही। अरे अरे भाई ये क्या भाई जिमी, ऑफरोडिंग शुरू होते से ही अपने साथ एक छोटा सा हादसा हो गया। बस जिमी ने थोड़ा ज्यादा एक्सेलरेट कर दिया था, जिसकी वजह से फॉर्च्यूनर इसकी रोल हो गई। लेकिन अभी माइकल दादा ने उसको थोड़ा फटकार दिया, अब वो ज़्यादा एक्सेलरेट नहीं करेंगे और उम्मीद है कि आ, आगे ऐसा कोई हादसा ना हो अपने साथ। क्योंकि अभी देखो भाई अपन कितनी स्लोली स्लोली ऑफरोडिंग कर रहे हैं। मेरी स्पीड लगभग तीस से चालीस के आसपास की है और सारी कार्स भी अगर यही स्पीड मेंटेन रख के चलेंगे तो भाई अच्छे अपने को ऑफरोडिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। थार का ये फोर बाय फोर वर्जन है और जैसा कि आप देख सकता हो पावर इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा फील हो रहा है। अभी हम थोड़ा और आगे आ चुके हैं और अभी आप गाड़ियाँ देखो भाई थोड़ी अब पहाड़ वहाड़ के ऊपर चलना शुरू कर दी है। अब भाई इनका थोड़ा ताकत इनके अंदर लगने वाली है, क्योंकि भाई अब पहाड़ के ऊपर जाना शुरू कर दिया अपन ने। अब धीरे धीरे दोस्तों अपन जंगल में एंटर हो रहे हैं। देखते हैं भाई अभी आसपास भाई पूरी तरीके से लंबी लंबी पहाड़ी और जंगलों के सिवा कुछ भी नहीं दिखाई देगा आपको। अभी सिटी पूरी तरीके से यहाँ पे एंड हो चुकी है और भाई ओ यहाँ पे थोड़ा सा अपने को ब्रेक लगाने पड़ेंगे, क्योंकि देखो देखो भाई यहाँ पे थोड़ा सा अगर ब्रेक नहीं लगाए तो गाड़ी सीधा नीचे भी गिर सकती है। इसके आजू बाजू बैरियर लगा हुआ है, लेकिन अगर गाड़ी की स्पीड हाई रही एकदम तो बैरियर भी कुछ काम में नहीं आने वाला। और अब आ रहा है दोस्तों एकदम से तीखा मोड़, बहुत ही ज्यादा तीखा मोड़ आ रहा है दोस्तों। यहाँ पे अपने को थोड़ा संभालना पड़ता, गाड़ी की स्पीड बहुत स्लो करनी पड़ती है। और आजू बाजू आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ से आपको अच्छे से नहीं दिखाई देगा। सिनेमेटिक शॉट में देख लेना इसी जगह को कि भाई ये जगह जो है ना बहुत ही ज्यादा ऊपर है। मतलब आपको लग रहा होगा कि अपन तो बस चल रहे हैं, लेकिन भाई जब आप सिनेमेटिक शॉट देंगे तब आपको मालूम पड़ेगा कि ये एक्चुअली में जगह जितनी सीधी और सिंपल दिखती है ना दोस्तों, उतनी सीधी और सिंपल है नहीं। और हमारे सामने एक डियर भी चल रहा है और भाई साहब ये सामने तो देखो भाई पहाड़ देख रहे हो भाई, ये पहाड़ क्या ही लग रहे हैं। मतलब आज बिल्कुल सही मौसम चुना है माइकल दादा ने, सही मौसम चुना है। सही माइकल दादा और फ्रैंकलिन भैया का जो मौसम और लोकेशन रहता है ना एकदम परफेक्ट रहता है। बाकी गाड़ियां किस तरीके से ऑफरोडिंग में परफॉर्म कर रही है ये तो मुझे नहीं पता दोस्तों, लेकिन इतना कह सकता हूँ भाई मैं थार चला रहा हूँ ना भाई साहब क्या ही गजब चल रही है, एकदम ओवर पावर गाड़ी है। मतलब मुझे जरा भी अंडर पावर फील नहीं होती है गाड़ी थोड़ी सी, मतलब कि यार अपने को फिर से एक्सेलरेट करना पड़ा और फोर बाय फोर वर्जन है तो भाई क्या ही कहना है, मतलब भाई पूरी जबरदस्त चल रही है ये।
ज़रा सा भी ऐसी एक भी जगह नहीं आ रही जहाँ पे मैं स्लिप कर रहा हूँ। टायर की ग्रिप बहुत अच्छी है, ऊंचाई हो या फिर यहाँ पे ब्रेक मारना हो, या दोनों जगह बहुत ही अच्छा काम कर रही है ये। और देखो जैसे थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा कि यार फिर ये स्टंट करने शुरू कर दिया यार, पीछे वालों ने फिर से स्टंट करने शुरू कर दिया यार, ये लोग कभी नहीं सुधर सकते यार। अभी अब नीचे अब नीचे पहुंच चुके हैं अपन और फाइनली मेरे ख्याल से अब देखो यहाँ पे, ओ भाई देख रहे हो देख रहे हो देख रहे हो देख रहे हो देख रहे हो, लमार को देखो कहाँ इनोवा लेके चला गया अपनी। ओ भाई इसको स्टंट करने का शौक है लमार यार, ये बंदा कभी नहीं सुधरने। ओ देखो वहां पे टोक्यो ड्रिफ्ट, ओ शिट। अब ये लमार की इस गलती की वजह से उसकी गाड़ी कीचड़ में फंस गई थी और वहां से निकल नहीं रही थी, तो भाई थार और स्कॉर्पियो ने मिलके फिर वहां से निकाले, जिसकी वजह से हम तीनों की गाड़ियां गंदी हो गई। अब थार भी गंदी हो गई, स्कॉर्पियो भी गंदी हो गई, अब भाई इनोवा तो बहुत ही गंदी हो गई। बस शुक्र मनाओ कि फॉर्च्यूनर और बोलेरो गंदी नहीं हुई उतनी जितने चाहते थे भाई, लेकिन हम तीनों की गाड़ियाँ ज़बरदस्त गंदी हो गई। मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगा। और यहाँ पे अपनी लगभग ऑफ रोडिंग खत्म हो जाती है दोस्तों। देखो आपको अब शहर दिख रहा है। अभी तो फिलहाल अपन ने नॉर्मल ऑफ रोडिंग ही की है, लेकिन इसके बाद अपन करेंगे extreme off roading mount Chiliad के टॉप पे, और फिर वहाँ पे पता चलेगा भाई कि कौन सी गाड़ी वहाँ पे टिक पाएंगी। तो चलो भाई बस फाइनली अपन पहुंच चुके हैं। अभी ये ऑफ रोडिंग आपको कैसी लगी दोस्तों ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और इन सब के दरमियान आपकी फेवरेट गाड़ी कौन सी थी वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो चलो यार उतरते हैं और ओ भाई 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 क्या ही गंदी हो गई है गाड़ी। चलो मैं दिखा देता हूँ सारी गाड़ियों का हाल, किसी गाड़ी पे डेंट वगैरह आया कि नहीं आया, और कौन सी गाड़ी किस तरीके से ऑफरोडिंग में परफॉर्म करी, ये तो आपको सिनेमैटिक शॉट से देख के मालूम पड़ेगा। लेकिन मैं सबसे पहले स्कॉर्पियो का हाल दिखा देता हूँ। देखो मैं, ये देखो भाई पूरी नीचे से पूरी गंदी हो गई, देखो इधर उधर पूरा कीचड़ वीचड़ लग चुका है इसका, पूरी ही गंदी हो चुकी है गाड़ी भाई साहब, अच्छी खासी गंदी हो गई है स्कॉर्पियो। लेकिन फिर भी इसके शीशे तो सलामत है। लेकिन मैं अभी आपको दिखाता हूँ भाई, आगे दिखाता हूँ क्या हाल है। ये देखो बोलेरो ने तो भाई कोई मदद नहीं की, सच्ची बताओ बेनी ने कुछ भी मदद नहीं किया, इसलिए तो भाई इतनी क्लीन है। और फॉर्च्यूनर का भी सेम हाल है भाई, माइकल दादा ने बोले कि जिमी तो इन सब में नहीं पड़ेगा, जबकि पास भाई अब मैं क्या बोलूँ। लेकिन इनोवा का हाल देखो, ये देखो लमार की गलती की सजा उसको मिली, लेकिन देखो उसकी इनोवा देखो भाई नीचे से पूरी कीचड़ में लथपथ, पूरा कांच में भी कीचड़ कीचड़, सामने भी कीचड़ कीचड़, हर जगह कीचड़ कीचड़ लग चुका है दोस्तों गाड़ी में, ठीक है। ये देखो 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 हर जगह चक्के वक्के पूरे अलॉय व्हील की गई पूरी चांद। और ये रही फाइनली अपनी थार, ये भी अच्छी खासी गंदी हो चुकी है दोस्तों। देखो अच्छी सीधी सादी ऑफरोडिंग कर रहे थे यार, अगर कीचड़ में गाड़ी नहीं फंसती तो इतनी ज़्यादा गंदी होती नहीं। अब घर जाके सारी कार्स को अच्छे से वॉश करना पड़ेगा। तो ये तो देख लिया अपन ने सारी की सारी कार्स की ऑफरोडिंग दोस्तों। अब आपको दिखाऊंगा मैं सिनेमैटिक शॉट्स, और आपको देख के बताना कि भाई कौन सी गाड़ी ने बढ़िया परफॉर्म करी। तो चलिए अब सारी की सारी कार्स के सिनेमैटिक शॉट देख लेते हैं। इस सारी ऑफरोडिंग जो आपने देखे ना उसके सिनेमैटिक शॉट्स कैसे लगे आपको ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो चलिए देख लेते हैं।
Ten cuidado, hacer con la mona, ten cuidado con la mona, porque Dale duro, dale duro, oh oh, oh oh. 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 Ten cuidado con la mona, seré. Ten cuidado con la mona, ahí mismo está. No puede con nosotros, somos una ganga, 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 ganga. No puede con nosotros, somos una ganga, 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 ganga. No puede con nosotros, somos una ganga, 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 ganga. No puede con nosotros, somos una ganga. No puede con Nosotros somos una ganga, no pueden con nosotros, somos una ganga, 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 go yo.
तो दोस्तों बस आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया तो इस वीडियो पे लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। कमेंट करके बताओ कि आपको ऐसी ऑफरोडिंग और देखनी है सिनेमैटिक शॉट के साथ, एक बार कमेंट करके मैं जरूर बताना। और और कौन कौन सी कार की ऑफरोडिंग करूँ ये भी दोस्तों कमेंट करके जरूर बता सकते हो। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे अगले वीडियो।